हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय सागर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल ARV Unboxing. तो भाइयों, एक बार फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है आप लोगों का। आज हमारे पास है प्योर ईवी की ePluto 7G स्कूटी, जो कि प्रॉपर ईवी है, इलेक्ट्रिक स्कूटी है, और इसके ही रिव्यू पे आज हम चर्चा करेंगे। तो इसका कस्टमर फीडबैक आपको देंगे। अब हम बुलाएंगे भाई गाड़ी के ऑनर को, जिनका नाम है मनिंदर जी। तो मनिंदर जी आइए, और थोड़ा सा हम आपसे इसके बारे में कुछ पूछना चाहते हैं। जैसे आपका इसका टोटल ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा रहा? आप इसे चला रहे हैं, आ, कितना टाइम हो गया आपको इसे लिए हुए?
हाँ जी। इसीलिए वो पाँच छः महीने हो गए।
टोटल पाँच छः महीने हुए हैं।
हाँ जी।
अच्छा, आपने पाँच छः महीनों में टोटल कितना चला दिया होगा इसको?
इसको बारह हज़ार आठ सौ नब्बे किलोमीटर चला दिया।
टोटल लगभग मतलब एक तेरह हज़ार के आसपास आप इसे चला चुके हो।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
तेरह हज़ार आपने इसे चलाया आठ नौ महीनों में। आपको तेरह हज़ार चलाने के बीच में कभी ऐसा लगा कि गाड़ी के अंदर कोई दिक्कत है या कोई परेशानी है?
हाँ जी।
कभी भी?
नहीं, अभी तक तो कोई परेशानी नहीं आई, बढ़िया चल रही है।
बढ़िया चल रही है एकदम। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ कि तेरह हज़ार आपकी रोज़ की रनिंग क्या है, पर डे कितनी चलाते हो आप?
साठ से सत्तर किलोमीटर।
साठ से साठ से सत्तर किलोमीटर आप पर डे चला देते हो।
सत्तर किलोमीटर। हम्म। हाँ जी।
अगर बात करें साठ सत्तर किलोमीटर अगर एक दिन में चला रहे हो आप, तो एक दिन की एवरेज अगर सत्तर किलोमीटर है तो आपको कितना बिजली आपकी चा, ये चार्ज करने में कितना टाइम लगता होगा?
हम्म हम्म। हम्म।
अच्छा, एक चीज़ और, फुल चार्ज पे कितना चला देते हो एक फुल चार्ज पे?
पाँच घंटे। हम्म। सौ किलोमीटर प्लस चल जाती है।
एक एक फुल चार्ज पे। और कितना टाइम लगता है एक फुल चार्ज होने में?
हम्म। चार से पाँच घंटे।
पाँच घंटे में फुल चार्ज हो जाती है और सौ से
हम्म। सौ प्लस।
सौ प्लस ही जाती है।
हम्म।
तो लगभग लगभग एक फुल चार्ज में कितना खर्चा आता होगा बिजली की अगर यूनिट की बात करें तो चार पाँच यूनिट, अगर चार पाँच यूनिट अगर खर्चा आ रहा है, अगर छः सात रुपए के आसपास की एक यूनिट है तो लगभग पच्चीस से तीस रुपए के आसपास सौ किलोमीटर का एवरेज देखा जाए तो यार बहुत अच्छा है।
चार पाँच यूनिट आ जाता होगा। हम्म। हम्म।
पेट्रोल ईंधन जो है हमारे, उनसे तो लाख गुना बेटर है। वैसे आजकल हर कस्टमर ईवी पे शिफ्ट तो होना चाहता है, लेकिन दिमाग में एक डर है कि गाड़ी ले तो लूँ, ऐसा ना हो लेने के बाद पछताना पड़े। इसलिए हम लोग इस वीडियो को शूट कर रहे हैं ताकि एक पता लग सके कि जिसके पास पहले से गाड़ी है उसका एक्सपीरियंस कैसा रहा लेने के बाद, कि नए नया बंदा अगर खरीदना चाहे या सोच रहा है खरीदने की तो उसके दिमाग में जितने भी क्वेश्चन है ईवी को लेकर वो सारे क्लियर हो जाएं। तो आप इसे भाई आठ सौ मतलब आठ महीने हुए, छः सात महीने आपको इसे लिए हो गए, और आप इसे रोज़ सत्तर किलोमीटर चलाते हो, तो सत्तर किलोमीटर अभी तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आई है इसे लेके।
हम्म। हाँ जी। हाँ जी। नहीं, अभी तक तो वही नहीं।
अच्छा, अगर बात करते हैं इसको आ, सर्विस की अगर, तो कितने किलोमीटर पर सर्विस करवाते हैं आप इसकी, या अभी तक लेने के बाद सर्विस का क्या कॉस्ट आ जाता होगा?
हम्म। इसकी चार चार हज़ार किलोमीटर पर। चार सर्विस फ्री है, बाकी पेड है।
अच्छा, चार सर्विस फ्री भी है।
हाँ जी।
तो अभी तक जितनी भी सर्विस है फ्री चल रही है अभी कोई सर्विस का?
हाँ जी, अभी फ्री करवा के हटे हैं अभी।
अच्छा, सर्विस करवा के ही फ्री हटे हैं आप।
हम्म। अभी आगे जो सर्विस होगी वो पेड होगी।
आ, अब जो होगी पेड होगी।
हम्म।
आठ चार चार सर्विस हो चुकी है, फ्री करवा चुके हो अभी, अब लास्ट सर्विस पेड होगी।
हाँ जी।
पेड सर्विस का कितना खर्चा आता है कुछ बताया आपको?
उसका तीन साढ़े तीन सौ बता रहे हैं।
टोटल।
हम्म।
सही है, तीन साढ़े तीन सौ रुपये अगर देखें, हम बात करें जो ईंधन गाड़ियाँ होती हैं, पेट्रोल वाली, इंजन वाली, उनके अंदर इंजन ऑयल की कीमत ही साढ़े तीन चार सौ रुपये होती है।
हम्म।
उसके अलावा सर्विस चार्ज अलग है, कोई पार्ट डलेगा तो वो अलग है। और इनका अगर ईवी का लेने, ख़रीदने के बाद अगर तीन साढ़े तीन सौ रुपये में सर्विस हो जाती है तो बहुत ही ज़्यादा वेल एंड गुड है। अच्छा आपका राइडिंग एक्सपीरियंस कैसा है इसका? आप इसे चला रहे हो, आपको कैसा लगता है?
हम्म।
मतलब यही क्यों गाड़ी ली आपने? कुछ
नहीं ये चलाने में इजी रहती है जी।
ठीक है, क्या कंफर्ट, क्या इजी है?
हाँ जी। एक ये बढ़िया चलती है स्मूथ चलती है।
हाँ ये तो भाई मैंने चला के देखी, बिल्कुल पता ही नहीं लगता पानी की तरह है।
हम्म।
और दूसरा,
स्पीड भी बढ़िया है इसकी साठ की।
अच्छा इसके अंदर शायद मोड है, तो यहाँ पर ये मोड दिए हुए हैं भाई, इसके अंदर तीन मोड दिए हुए हैं, बता देता हूँ आपको।
हाँ जी जी तीन मोड है। हाँ जी।
पहला मोड, दूसरा मोड, तीसरा मोड। शायद स्पीड को लेकर है कि कितने पहले मोड पे इतनी स्पीड रहेगी, दूसरे पे इतनी।
हाँ जी ये स्पीड को लेकर हाँ जी हाँ जी।
आप इसे बेसिकली किस मोड पे यूज़ करते हो?
हम्म, हम दूसरे पे करते हैं ज़्यादातर।
मेनली दूसरे पे चलाते हो।
हाँ जी।
कितने की स्पीड में?
यही कोई पैंतालीस से पचास तक।
पैंतालीस से पचास की।
हम्म।
और रोज़ की आपकी सत्तर किलोमीटर के हिसाब से रनिंग है तो पैंतालीस पचास पे चलाते हो आप इसे।
हाँ जी। हम्म।
तो गाड़ी तो बढ़िया है। अच्छा कुछ एक और क्वेश्चन आपसे पूछता हूँ मैं।
हाँ जी।
जब आपने गाड़ी खरीदी है, कभी आपको ऐसा लगा कि ख़रीदने के बाद कि मेरे को ये गाड़ी नहीं खरीदनी चाहिए थी, दूसरी खरीदनी चाहिए थी, ऐसा कुछ हुआ आपके मन में?
हम्म। नहीं नहीं।
आपको इस इस गाड़ी को प्योर ईवी की जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है इसे खरीद के कोई ऐसा तो मतलब पछतावा तो नहीं होता कि काश यार मैं इसकी जगह दूसरी इलेक्ट्रिक खरीद लेता?
नहीं नहीं ऐसा कभी तो नहीं है नहीं। नहीं नहीं।
नहीं, यही वाली क्यों?
दूसरी लेते हैं तो वो खचक जाती है।
हाँ, खसक जाती है मतलब
हम्म। मतलब वो सामान सपाट हिलने लग जाते हैं सारे।
ये भी है हर कंपनी में।
हाँ, ये भी है।
वैसे ज़्यादातर तो चाइनीज़ आ रही है। अच्छा प्योर ईवी जो है अपना इंडियन ब्रांड है, हैदराबाद बेस्ड कंपनी है और प्योर इंडियन ब्रांड है, तो इसलिए इस पर आंख बंद करके ट्रस्ट भी कर सकते हैं गाड़ी पे।
हम्म।
वैसे मैंने भी चला के देखी तो मुझे चलाने में काफ़ी अच्छी लगी। इलेक्ट्रिक स्कूटी मैं काफ़ी देख चुका हूँ, चला भी चुका हूँ और काफ़ी टाइम पहले मैंने वीडियो भी बनाई थी कि इतना अभी इसमें मज़ेदारी नहीं आई है, लेकिन ये जो इंडियन ब्रांड है, ये जो प्योर ईवी की स्कूटी है काफ़ी मजबूत है। इसलिए मैं भाई मैंने सोचा कि जो इसे पहले से चला रहा है उसका फीडबैक लेके देखते हैं कि उनकी क्या राय है इसमें, क्योंकि यार सही बताऊँ ना, पर्सनली मैं भी सोच रहा हूँ एक इलेक्ट्रिक स्कूटी तो होनी चाहिए मेरे पास। अभी पेट्रोल वाली है और सोच रहा हूँ एक लेने की, तो क्यों ना इसी पे मन बनाया जाए, बात कर ली जाए। तो एक तक एक दो क्वेश्चन और है मेरे जैसे आपसे कि इस गाड़ी को जब आपने ख़रीदा उसके बाद पहली सर्विस कराने गए तो आपको कहीं ऐसा लगा कि यार सेल के बाद सर्विस करने जब जा रहा हूँ सर्विस सेंटर में तो इनका तो व्यवहार ही बदल गया, बिल्कुल सब कुछ अलग हो गया।
कोई बात नहीं। हाँ जी। हाँ जी। हम्म। नहीं नहीं।
सेल करते समय तो हाथ जोड़ कर आए थे, हाँ जी आ जाओ ले लो ले लो।
नहीं नहीं।
कभी होता है ना शोरूमों में खरीदते समय तो बिल्कुल गाय बन जाते हैं और जब बाद में सर्विस लेने की बारी आती है तो शेर बन जाते हैं, ऐसा कुछ लगा आपको?
हाँ जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। नहीं नहीं।
कुछ भी नहीं।
एक बार तो मुझे फ़ोन करके बुलाया था इन्होंने खुद।
जैसे कि
जैसे एक बार मैं वापस चला गया था बाद में इन्होंने एक दो दिन में फ़ोन करके बुलाया कि सर्विस करा के ले जाओ।
खुद बुलाया कि सर्विस करा लीजिए, तो ये भाई ये बेस्ट पार्ट है सर्विस का।
हाँ जी।
और जब आपने गाड़ी खरीदी होगी सेल के लिए, परचेस करने के लिए जब शोरूम में गए होंगे तो आपको ओवरऑल स्टाफ का कैसा व्यवहार लगा?
हम्म हम्म हम्म। नहीं बढ़िया रहा व्यवहार।
सबका कुछ स्पेशल?
हाँ जी।
या कुछ ऐसा जो आपको लगे कि नहीं यार ऐसा तो होता नहीं, होना ही नहीं चाहिए था सर्विस सेंटर में ऐसा, या सर शोरूम में बात करने की होता है ना कि किसी को जैसे ट्रीट करना, तो किस तरीके से ट्रीट किया गया था?
हम्म हम्म हम्म। नहीं नहीं बढ़िया बताया इन्होंने। अभी तक भी बढ़िया दे रहे हैं सर्विस।
सब कुछ सारी जानकारी आपको दी गई, सर्विस भी अच्छी दे रहे हैं।
हम्म।
कभी आपको गाड़ी को लेके कोई परेशानी आई किसी चीज़ में, किसी फ़ंक्शन में? कितने महीने से चला रहे हैं आप इसे?
नहीं। पाँच छः महीने।
छः महीने से चला रहे हैं।
हम्म।
छः महीने में कभी आपको कोई परेशानी आई गाड़ी के अंदर चलाते समय, जैसे आप लेकर जाते हैं रोज़ अप डाउन करते हैं, किसी भी तरह की कोई टेक्निकल समस्या आई?
अभी तक तो कोई नहीं आई फ़िलहाल। हम्म नहीं जी।
कभी नहीं आई? बढ़िया चल रही है।
हाँ जी।
अगर मैं बात करूँ आपसे कि इस स्कूटी को आप चला रहे हो पिछले छः महीने से, अगर आपसे आपका कोई फ्रेंड या फैमिली फ्रेंड कोई बोलता है कि भाई मुझे भी इलेक्ट्रिक स्कूटी खरीदनी है, कोई रेफ़र करो, तो आप कौन सी रेफ़र करना चाहोगे, यही वाली प्योर ईवी की या कोई और जो और भी बतेरे ब्रांड मार्केट में चल रहे हैं?
हाँ जी। यही वाली सर। यही जी यही।
यही वाला क्यों, इसी को क्यों रेफ़र करना चाहेंगे?
ये बढ़िया सर दूसरी हल्की होती हैं।
अच्छा अच्छा, ये भी बात सही है।
वैसे तो चालीस से पैंतालीस हज़ार में भी आ जाती है।
हम्म, तो अब जो आपने बताया कि मैं तो यही वाली रिकमेंड करूँगा, दूसरी गाड़ियाँ हल्की आती हैं, सस्ती भी आ जाती हैं, तो यही वाली ये आपको मजबूत,
हम्म। हाँ जी। वो फिर पाँच छः महीने चलती है और ख़राब हो जाती कबाड़ी को देनी पड़ती है।
और इसे आप पिछले छः महीने से चला रहे हो और कोई दिक्कत नहीं है, मजबूत चल रही है।
हम्म। हाँ जी।
ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और पूछना चाहता हूँ मैं आपसे, इसे आप पिछले छः महीने से अगर आप यूज़ कर रहे हो गाड़ी को, तो अगर मैं बात करूँ इस गाड़ी के ओवरऑल एक्सपीरियंस की, जैसे अगर मैं बोलूँ आपसे इसे आप 10 में से कितने रेट देना चाहते हो, जैसे एक से लेके 10 तक अगर मैं रेटिंग मांगूँ इस गाड़ी की, एक सबसे बुरी होगी और 10 सबसे अच्छी होगी, तो आप कितनी, कितने रिव्यू दोगे, कितनी रेटिंग दोगे इसे एक से लेके 10 तक के बीच में?
हाँ जी। हाँ जी। हम्म। हम्म।
जैसे आपको लगता है कि कोई कमी है, हर चीज़ को एक्सपीरियंस करके, सर्विस को भी, सेल को भी, प्राइसिंग को भी, हर चीज़ को रख के आप कितनी रेटिंग देना चाहोगे एक से लेके 10 तक में?
हम्म। हम्म। नाइन में।
नाइन में। 10 क्यों नहीं, नाइन ही क्यों? एक किस चीज़ का काटना चाहेंगे?
क्योंकि इसकी कीमत थोड़ी ज़्यादा है।
कीमत थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि इंडियन कंपनी है और मजबूत है, क्वालिटी है, अब जाहिर सी बात है क्वालिटी है इसीलिए ना।
हम्म। हाँ जी। हम्म।
अब इसके अलावा अगर बात करते हैं, जैसे अगर आप इसे पिछले छः महीने से आठ महीने से चला रहे हो गाड़ी को, आपने चलाया इसे रोड पे हर तरीके से चला रहे हो, ठीक है, सत्तर, सत, कभी सत्तर भी चलाते होंगे, कभी कम भी चलाते होंगे, कभी ज़्यादा भी चला लेते होंगे, तो आपको कभी ऐसा लगा इसके अंदर कि यार एक ये एक आध फीचर्स और अगर कंपनी डाल देती तो और ज़्यादा बेस्ट होता, कभी ऐसा लगा कि कुछ एक फीचर्स ऐसा, यानी कि मतलब समझ रहे हैं ना, कुछ भी, जैसे साइड मिरर गोल क्यों दे दिए या कुछ भी अलग से, जैसे सीट थोड़ी अच्छी होनी चाहिए थी, लंबी होनी चाहिए थी, या हैंडल थोड़ा अच्छा होना, ऐसा कुछ लगा आपको कि इसमें कुछ चेंजेस होने चाहिए थे आपके हिसाब से?
हाँ जी। हाँ जी। हम्म। कभी ज़्यादा भी चल जाती है। हम्म। हम्म हम्म। हाँ जी हाँ जी। हम्म हम्म हम्म। हाँ सीट थोड़ी लंबी होनी चाहिए। हम्म हम्म हम्म।
क्या क्या?
सीट थोड़ी लंबी होती और लाइटिंग भी थोड़ी प्रॉब्लम है।
ठीक है, हेडलाइट में, हेडलाइट ये आपने एलईडी बल्ब कंपनी के साथ का ही है या आपने कुछ कराया अलग?
नाइट टाइम में लंबी है कम थोड़ी। हाँ जी ये था साथ का ही है।
सब साथ का एलईडी लाइट दे रखी है, तो लाइट की रोशनी कम है आपके हिसाब से, अच्छी होनी चाहिए थी, एक लाइट की रोशनी अच्छी होनी चाहिए थी आपके हिसाब से, और एक सीट लंबी होनी चाहिए थी।
हम्म हम्म। कम है जी। हाँ जी। और सीट थोड़ी लंबी होती तो अच्छा होता।
और उसके अलावा
बाकी तो जी बढ़िया।
बाकी का पूरा ओवरऑल तजुर्बा आपका कैसा रहा?
बढ़िया जी।
मेनली जब आपने ये स्कूटी ख़रीदी थी तो मेनली किस पर्पज़ के लिए ख़रीदी है, क्या क्या काम है जो आपने ईवी ही चुना?
हम्म।
इलेक्ट्रिक मतलब इसे इसे चुनने का क्या रीज़न था, आप पेट्रोल ईंधन में क्यों नहीं गए?
पहले हमारे पास मोट मोटरसाइकिल था प्लेटिना।
हम्म।
वो डेली का दो ढाई सौ का पेट्रोल हम फूक देते थे।
फूक देते थे उसमें। इसका मतलब आपकी रनिंग जो है सौ प्लस ही होती है।
हाँ जी और महीने का चार पाँच हज़ार का पेट्रोल चला जाता था।
आराम से। और जब से ये खरीदी है तब से
हाँ। तब से इसकी किस्त दे रहे हैं छत्तीस सौ और बढ़िया चल रही है।
बस। और गाड़ी बढ़िया चल और गाड़ी फ्री गाड़ी फ्री चलेगी।
दो साल में पूरी हो जाएँगी और बाद में फ्री चलेगी।
चलो भाई, ये इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेने का यही सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि आपका पेट्रोल का जो पैसा जाना होता है, वो बच जाता है और गाड़ी सिर्फ़ बीस पच्चीस रुपए की लागत पे चलती रहती है, जितना मर्ज़ी चलाओ।
हाँ जी।
उसके अलावा एक क्वेश्चन और पूछता हूँ, मजबूती के मामले में आपने बता दिया, बहुत अच्छी है।
हाँ जी।
गाड़ी की, जब आप गाड़ी को चलाते हो, अगर बाई चांस गाड़ी में कभी कोई प्रॉब्लम आई है, कोई सॉल्यूशन के लिए सर्विस सेंटर में जाते हो तो सर्विस सेंटर में आपको कैसा एक्सपीरियंस मिलता है?
हम्म।
सर्विस का, सेल का नहीं, सर्विस का। सर्विस आप करा चुके हो, सर्विस का एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका अभी तक?
नहीं, अब अभी तक तो कोई प्रॉब्लम तो आई नहीं अभी फ़िलहाल तो।
कुछ भी नहीं है, बढ़िया चल रही है।
हम्म बढ़िया चल रही है।
चलाते समय कैसा लगता है आपको ये? इसका राइडिंग एक्सपीरियंस कैसा लगा आपको?
बढ़िया चलता है। बढ़िया जी।
मज़बूत है चलने में?
हाँ जी।
सब कुछ बढ़िया लगा?
शोकर वगैरह भी बढ़िया है टायर भी बढ़िया है।
हर चीज़ देखा जाए तो आपके हिसाब से सब बढ़िया लगा।
हाँ जी। हम्म।
ओवरऑल एक्सपीरियंस अगर ओवरऑल अगर बात करूँ पूरी गाड़ी के ओवरऑल एक्सपीरियंस की प्राइसिंग से लेके क्वालिटी की एवरेज की चार्जिंग की, हर चीज़ की अगर बात करूँ तो आप इसमें एक में से दस तक क्या रेटिंग देंगे?
हम्म। हाँ जी। प्राइस ही ज़्यादा है थोड़ा बस।
बस प्राइस ज़्यादा है इसलिए नाइन तो भाई भैया की नाइन रेटिंग है।
हाँ जी।
अगर बात करें स्कूटी के ओवरऑल एक्सपीरियंस की तो जैसा आप भैया ने बताया आपको सब कुछ बढ़िया ही है। नाइन की रेटिंग इसलिए क्योंकि भाई प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है। सीट थोड़ी सी लंबी होती तो और अच्छा होता और हेडलाइट की रोशनी की इम्प्रूवमेंट हेडलाइट को रोशनी के लिए इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है थोड़ा सा। बाकी मुझे भी स्कूटी बहुत अच्छी लगी, चलने में बहुत बढ़िया है। आप लोगों की इसमें क्या राय है इस बारे में मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। बाकी मिलते हैं किसी और दिन, किसी और नई अनबॉक्सिंग में, तब तक के लिए गुड बाय।